सापरा जी को और रोहन गुप्ता को स्क्रीन पर लाइए, मुझे हटाइए जरा। चरणजीत सिंह सापरा और रोहन गुप्ता अब से पहले तक एक ही पार्टी में थे, अलग-अलग चैनलों पर अपनी पार्टी का प्रतिनिधित्व करते थे, स्टैंड रखते थे। पहली बार आज इंडियन टेलीविजन के इतिहास में आप देखेंगे कांग्रेस प्रवक्ता वर्सेस रोहन गुप्ता। यह पहली बार ऐसा हो रहा है, अब से पहले आपने कभी नहीं देखा होगा रोहन गुप्ता वर्सेस कांग्रेस प्रवक्ता, क्योंकि दूसरी वाली विंडो में खुद रोहन गुप्ता बैठते थे और उनके साथ होते थे BJP के प्रवक्ता। देखिए अब ये तस्वीर पूरी तरह से बदल गई। अब आदत डाल लीजिए आप भी, ये तस्वीर हो सकता है आने वाले <laughs> दिनों में आपको बार-बार देखनी पड़े, BJP नेता BJP प्रवक्ता रोहन गुप्ता। अब एक तस्वीर और, अब सापरा जी को जरा हटाइए, उनकी जगह लाइए आरपी सिंह को। अब आरपी सिंह जी और रोहन गुप्ता का यह नया नया रिश्ता, अब ये क्या रिश्ता कहलाएगा, साथी कहलाएंगे, साथी प्रवक्ता कहलाएंगे, ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन ये देखिए, इसमें वर्सेस मैं नहीं लगाऊंगा क्योंकि अब ये वर्सेस रहा ही नहीं, पहले होता था कभी। वर्सेस लगाइए जरा एक बार, पुराने दिन याद आ जाएंगे आपको। जरा वर्सेस लगाइए, रोहन गुप्ता वर्सेस आरपी सिंह, तो ये पुराने जमाने की बात हो गई। जरा वर्सेस लगाइए, ये देखिए, ये, <laughs> ये, ये पुराने दिनों की तस्वीर। ये बात आरपी सिंह जी भी बड़े बेताब हैं बोलने के लिए। और ये वर्सेस हटाइए अब जरा, अब ये नई तस्वीर है जिसमें आरपी सिंह और रोहन गुप्ता एक ही तरफ आ गए हैं। आरपी सिंह जी जल्दी से क्या कहना चाह रहे हैं, बोलिए जल्दी से।
नहीं, ऐसा है कि पॉलिटिकली राजनीतिक तौर पर रोहन से हमारे दस बार टीवी चैनल्स पे डिबेट पे दिखते दिख, रहती हो, हमारे आपस में द्वंद भी रहते हो, परंतु रोहन गुप्ता इस बात की गवाही देगा, पर्सनल लेवल पे हमेशा हम लोग बात भी करते थे और जो राष्ट्र के इशू थे उस पर चर्चा भी करते थे।
हाँ, आप तो होगा ही आरपी सिंह जी, अब तो कहेंगे ही, अब तो आप कहेंगे ही।
नहीं, नहीं, आज नहीं, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए, मैं सुनिए, सुनिए, इसलिए नहीं, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए। आप रोहन से पूछिए, रोहन आपको बताएगा कि, कि आरपी सिंह की चर्चा होती थी नहीं होती थी नेशनल इशू पे।
अरे नहीं नहीं नहीं, नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड, कैमरा बंद होने के बाद मुझे पता है आरपी सिंह जी प्रवक्ताओं में अच्छे संबंध हैं, मैं जानता हूं इस बात को। तो अब जरा सापरा जी को लाइए, बस सापरा जी एक कमेंट कर दीजिए जरा। देखिए कितने गंभीर आरोप रोहन गुप्ता लगा रहे हैं, उसके बाद रोहन को जाना भी है, आज बड़ी डिमांड है इनकी टीवी स्टूडियोज में। सापरा जी बोलिए।
देखिए मानक जी, मैंने बहुत ध्यान से सुना जो रोहन ने कहा, और इन्होंने पंद्रह, ये थोड़ा एको आ रहा है, एको निकलवा दीजिए।
हाँ,
इन्होंने पंद्रह साल की बात की कि मेरी पंद्रह साल की मेहनत कांग्रेस पार्टी में है, और मैं आज आपको बता दूं कि मुझे अड़तीस वर्ष हो गए। मैंने तो कभी नहीं कहा कि मुझे अड़तीस साल हो गए हैं, तो आज पंद्रह साल वर्सेस अड़तीस साल आप करा रहे हैं, आप भी तमाशा देखने के मूड में हैं। खैर, मैं ये कहना चाहता हूं कि जो कुछ भी रोहन ने कहा उसका एक लाइन में अगर वर्णन किया जाए तो हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और।
हाँ,
और सही बात यह है कि आजादी के समय भी ऐसा ही हुआ था।
कि जो बहादुर थे वो जंग में गए थे और जो कायर थे वो संग में गए थे। ये मेरी सीधी स्टेटमेंट है। और ये भी अगर गए हैं तो कहीं ना कहीं इसमें भी वॉशिंग मशीन का ताल्लुकात है, वॉशिंग मशीन का लिंक है, कमल डिटर्जेंट से ये भी धुलने के लिए गए हैं।
अरे कितने लोगों को बताइएगा भ्रष्ट, डर गए, सीबीआई ईडी से डर गए, बिक गए, कितने लोगों को बताइएगा?
मैं अभी सारी चीजें यहां पर नहीं कहना चाहता हूं।
लिस्ट इतनी लंबी है सापरा जी, सुबह हो जाएगी अभी गिनाने लगूंगा तो।
नहीं नहीं, जब भाई लिस्ट, अरे ऐसा नहीं है कि कांग्रेस पार्टी में खाली आउटगोइंग है, इनकमिंग भी है। कांग्रेस पार्टी के अंदर परसों जो चौधरी बीरेंद्र सिंह आए हैं तो इनकमिंग हुआ हरियाणा के अंदर, आला नेता ना, यूनियन मिनिस्टर कांग्रेस पार्टी में आए।
हाँ। ओके।
उससे पहले चौधरी बृजेंद्र सिंह वो भी आए हैं। उसके पहले राहुल पासवान जो दो बार के जो दो बार के सांसद रहे हैं।
ठीक है, ओके। Rohan Gupta क्विक रिस्पॉन्स, उसके बाद रोहन को जाना भी है। रोहन बोलिए जल्दी से।
सापरा जी, देखिए सापरा जी बहुत अच्छे मित्र रहे हैं और कभी भी व्यक्तिगत कमेंट ना पहले कभी की थी ना कभी आज करूंगा, पर मुझे इतना मालूम है अगर सापरा जी के दिल के एक्सरे करेंगे तो मेरी जो बात है उनके दिल में भी वही निकलेगी।
अब
तो मैं आज व्यक्तिगत टिप्पणी मैं नहीं करना चाहूंगा। मैं और मानक जी ईमानदारी से कह रहा हूं, मैं आपको ईमा-, एक मिनट, एक मिनट में खत्म कर लूं।
नहीं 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 मानक जी, मानक जी,
मैं सिर्फ ईमानदारी से एक चीज कहना चाहूंगा।
मानक जी।
बात रही डर की, पंद्रह साल से जिस गुजरात में कांग्रेस का शासन नहीं था, डंके की चोट पे, डंके की चोट पे मानक जी दिल से हमेशा पार्टी को डिफेंड किया है। लालच इसलिए नहीं है, सेल्फ मेड मैन हूं, आत्मसम्मान हर्ट हुआ है, बीस दिन मैंने लगाए हैं इस डिसीजन में।
राइट,
पर एक चीज समझनी पड़ेगी मानक जी, जब एक पार्टी का पहले भी दो हज़ार उन्नीस में भी कांग्रेस पार्टी का खराब समय था, पर अब जो हो रहा है, जिस प्रकार से नैरेटिव का डिटोरेशन हो रहा है, मैं इतनी ही कहूंगा, मुझे पंद्रह साल पार्टी ने सब कुछ दिया, मैं ऐसा व्यक्ति नहीं हूं कि छोड़ने के टाइम पे गंदी बात करके नहीं करूंगा। मैं पार्टी का रिस्पेक्ट करता हूं, पंद्रह साल मुझे रिस्पेक्ट दिया है, आज मुझे दुख हुआ, मैं कहीं पे और जा रहा हूं, पार्टी के प्रवक्ता हैं, उनकी जिम्मेदारी है कि मेरे बारे में खराब बोले, मैं खराब वर्ड यूज नहीं करूंगा, पॉजिटिविटी से आगे बढ़ूंगा।
ओके ओके ओके, बहुत बढ़िया, ऑल राइट, ओके, इसी नोट पे Rohan Gupta thank you so much, आप Rashtra Ki Baat में आए, थैंक यू सो मच।
Thank you.
अब।